जी तो फ्रेंड, आज हम iPhone 8 plus का एक Detailed Camera Test करने वाले हैं, जिसमें हम देखेंगे कि इसकी वीडियोग्राफी किस तरह की देखने को मिलती है और उसके बाद इस पे पोर्ट्रेट्स वगैरह किस तरह के आते हैं और सबसे बड़ी बात इसमें हमें Slow motion वगैरह भी किस तरह की देखने को मिलती है। तो ओवरऑल क्या 2023 के अंदर आपको iPhone 8 plus for camera purpose के लिए लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इसमें हमें 4K 60Fps भी देखने को मिलता है और इसकी इमेज स्टेबलाइजेशन वगैरह कैसी है। तो सबसे अगर आप इसके कैमरा स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं तो इसमें हमें बैक पर डुअल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें ट्वेल्व मेगापिक्सल का मेन कैमरा है और 12 मेगापिक्सल का 2x वाला 57 mm वाला लेंस देखने को मिलता है, जो कि इसका पोर्ट्रेट्स वगैरह के लिए यूज होता है। वहीं पर फ्रंट की बात करते हैं तो इसमें हमें 7 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। तो जल्दी से मैं आपको इसके कैमरा फीचर्स दिखा देता हूँ। सबसे पहले हमें फोटो देखने को मिलती है, जिसमें हम जूम कर सकते हैं और जूम की कंप्लीट की बात करते हैं तो 10x तक हम जूम कर सकते हैं। यहाँ पे हमें पोर्ट्रेट देखने को मिलते हैं, पोर्ट्रेट में हम इसके ब्लर को ज़्यादा कम नहीं कर सकते, ये वाली चीज़ हमें एक्सेस से देखने को मिलती है। उसको, उसके बाद स्क्वायर मोड देखने को मिलता है, पैनोरामा देखने को मिलता है। और वीडियोग्राफी की बात करते हैं तो इसमें हमें 1080p 30 Fps से लेके 4K 60 Fps तक वीडियो देखने को मिलती है। तो ओवरऑल वीडियो स्टेबल भी होती है, तो वो कितनी स्टेबल है वो सारा कुछ आज हम चेक करने वाले हैं। Slow motion हमें दो किस्म के देखने को मिलती है, 120 fps and 240 fps, और उसके बाद टाइम लैप्स देखने को मिलता है। तो जल्दी से आ जाते हैं इसके कैमरा सैंपल की तरफ। सबसे पहले मैं आपको इसको वीडियोग्राफी दिखा देता हूँ, उसके बाद हम आते हैं इसके बाकी फोटो वगैरह के ऊपर। तो ये वाली video recording 8 plus के मेन कैमरा के साथ हो रही है 1080p 60 Fps के ऊपर, जिसमें अगर आप देख सकते हैं तो मेरे बैक के ऊपर शेडो, शेडो एरिया भी है, ग्रीनरी भी है और लाइट भी आ रही है। आप देख सकते हैं कि इसकी डायनामिक रेंज हमें किस तरह की देखने को मिलती है। और अगर आप इनमें स्टेबलाइजेशन की बात करते हैं तो मैं आपको थोड़ा सा चल के अभी दिखा देता हूँ। इस टाइम मैं वॉक कर रहा हूँ और आपको पता चल जाएगा कि इसकी हमें इमेज स्टेबलाइजेशन कितनी देखने को मिलती है। और अगर आप बात करते हैं ना डायनामिक रेंज वगैरह की, तो इस टाइम मैं आपको सूरज दिखाता हूँ कि मेरे बिल्कुल टॉप के ऊपर यहाँ पे सूरज है, दरख्तों के पीछे वो रहा ऊपर सूरज। और आप देख सकते हैं कि शेडो वगैरह कलर तो बिल्कुल नेचुरल ले रहा है, जैसे मुझे यहाँ रियल आंखों से देखने को मिल रहे हैं ना, कुछ उस तरह के ही कलर है, कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा बूस्टेड वगैरह कलर नहीं कर रहा। डायनामिक रेंज की थोड़ी सी कमी देखने को मिली है मुझे। अगर आप इसके बाद इसके फोकस की बात करते हैं तो फोकस भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मैंने फोकस किया शिफ्ट पेड़ के ऊपर और ये मैंने फोकस कर दिया शिफ्ट बैक साइड के ऊपर। तो आप देख सकते हैं कि इसका फोकस शिफ्ट तो बहुत ज़्यादा स्मूथ देखने को मिलता है। यही iPhone की खासियत है कि इनमें focus shift and dynamic range को जब शिफ्ट करते हैं तो एक स्मूथ आता है, कोई जिटर या लैग देखने को हमें नहीं मिलता इसके अंदर। और स्टेबलाइजेशन आप देख सकते हैं इसकी। अब मैं इसके फ्रंट कैमरा दिखा देता हूँ आपको। ये वाली video recording हो रही है 8 प्लस के फ्रंट कैमरा के साथ। 7 मेगापिक्सल का कैमरा है और मैक्सिमम रेजोल्यूशन की बात करते हैं तो 1080p 30 Fps के ऊपर Recording कर सकते हैं। माइक की क्वालिटी नो डाउट मुझे इसकी अच्छी देखने को लगती है, लेकिन अगर आप डायनामिक रेंज देखते हैं तो आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे बिल्कुल ब्लाउन आउट कर दिया, जहाँ पे थोड़ी सी भी लाइट आ रही है ना, इसको कंट्रोल नहीं कर पा रहा। और वहीं पे ग्रीनरी वगैरह भी आप देख सकते हैं बिल्कुल नेचुरल एंड म्यूटेड से कलर देखने को मिल रहे हैं। और अगर आप शेडो वगैरह की बात करते हैं तो फ्रंट कैमरा से मुझे इसकी वीडियो Recording अच्छी नहीं लगी इतनी। बाकी स्टेबलाइजेशन आप देख सकते हैं, मैं इस टाइम चल रहा हूँ तो स्टेबल वीडियो ओ I S तो देखने को नहीं मिलती फ्रंट कैमरा में, लेकिन ई I S हल्की फुल्की काम करती है, लेकिन वो भी इतनी ज़्यादा स्टेबल नहीं है। बाकी फ्रेम शिफ्ट वगैरह भी आप देख सकते हैं, इस टाइम हार्श लाइट है मेरे चेहरे के ऊपर। और मैं अब चले जाता हूँ थोड़े से शेडो एरिया में, तो ये मैं आ गया हूँ शेडो एरिया में, धूप मेरे बैक पे आ रही है। यहीं पे इसके मैं फ्रंट कैमरा पे शिफ्ट करता हूँ, फिर आप देखना कि डायनामिक रेंज किस तरह की देखने को मिलती है। तो ये वाली video Recording हो रही है इसके बैक कैमरा पे 1080p 60 Fps के ऊपर, उसी जगह मैंने शिफ्ट किया है। बैक पे आप डायनामिक रेंज देख सकते हैं क्योंकि मेरे काफ़ी ज़्यादा लाइट आ रही है, ग्रीनरी भी, और मैं इस टाइम शेडो एरिया में खड़ा हूँ। और आप अगर इसकी फ्रेम शिफ्ट का अंदाज़ लगाना चाहते हैं तो ये मैं थोड़ा घूम जाता हूँ, जिससे आपको इसकी स्मूथनेस वगैरह का अंदाज़ा हो जाएगा। और मैं वॉक भी कर रहा हूँ तो उससे आपको पता चल जाएगा कि इसकी स्टेबलाइजेशन हमें किस तरह की देखने को मिलती है। फ्रंट कैमरा में तो E S, E I S देखने को मिलती है, लेकिन बैक कैमरा में इसमें हमें ओ I S देखने को मिलती है, जिसकी वजह से इसके बैक कैमरा की वीडियो तो स्टेबल देखने को मिलती है। बाकी रिजल्ट आपके सामने, आपको खुद समझ आ जाएगी कि इसका बैक कैमरा व्लॉगिंग वगैरह के लिए किस तरह का देखने को मिलता है, क्योंकि बहुत से लोग बैक कैमरा से Recording करते हैं व्लॉगिंग के लिए, तो वो भी आपको अंदाज़ हो जाएगा। क्योंकि मैंने इस तरह कोशिश किया कि थोड़ा वो जो होता है ना व्लॉगिंग मेरे भाई करते हैं उस टाइप से कैमरे को पकड़ा है, तो आपको पता चल जाएगा कि व्लॉगिंग वगैरह में इसका कैमरा किस तरह का है। ये वाली video recording 4K 60 Fps के ऊपर मैं कर रहा हूँ, जिससे आपको इसकी डिटेल्स का पता चल जाएगा और डायनामिक रेंज भी आप देख सकते हैं। और अगर आप स्टेबलाइजेशन की बात करते हैं तो इस टाइम मैं चल रहा हूँ 4K 60 Fps के ऊपर video Recording है इसकी, और आप देख सकते हैं कि इमेज स्टेबल ही देखने को मिल रही है मुझे। और फ्रेम शिफ्ट तो क्या कमाल के स्मूथ देखने को मिलते हैं। बैक कैमरा से नो डाउट video Recording में स्टिल इस टाइम भी मेरा ख्याल में इस प्राइस में कोई भी ऐसा iphone नहीं है, iphone तो छोड़ें, कोई भी ऐसा और फ़ोन भी चाइनीज किट फ़ोन भी नहीं है जैसे सैमसंग वन प्लस या कोई और लगा लो जो इसको बीट कर सके। तो डेफिनेटली अगर आपका काम video Recording का है ना, तो आप ज़रूर iPhone 8 Plus को कंसिडर कर सकते हैं। 4K के ऊपर मैं आपको एक बार इसकी वो फोकस शिफ्ट भी दिखा देता हूँ कि फोकस हमें किस तरह का देखने को मिलता है। तो यहाँ मैं लीव्स के ऊपर फोकस करता हूँ और यहीं पे मैं इसका फोकस शिफ्ट कर देता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि फोकस भी बिल्कुल स्मूथ है। डेफिनेटली वीडियोग्राफी बैक कैमरा से करनी है तो 8 प्लस से अच्छी ऑप्शन इस टाइम मार्केट में मुझे तो समझ नहीं आती बैक कैमरा से वीडियोग्राफी के लिए। फ्रंट के रिजल्ट मैंने आपको बताया मुझे इंप्रेसिव नहीं लगे। अब आ जाते हैं इसके पोर्ट्रेट्स वगैरह के ऊपर, इसकी इमेज चेक कर लेते हैं और Editing वाले शशके किस तरह का है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ।
ये मैंने पहली पिक्चर इसके मेन कैमरा से क्लिक की थी, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक मैंने Editing के साथ लगाई और एक विद आउट Editing लगाई है। Editing के बाद आप इसके शेडोज़ वगैरह हर चीज़ को खुद मैनेज कर सकते हैं। तो ओवरऑल मुझे नाइस पिक्चर देखने को मिली है। वहीं पे नेक्स्ट पिक्चर की बात करते हैं तो ये मैंने इसके Portrait में क्लिक की थी। Portrait में मुझे सिर्फ एक इशू देखने को मिला, वो ये इशू था कि इसमें जहाँ पे मुझे ग्लासेस पहनी हुई थी, अक्सर मोबाइल इशू करते हैं कि ग्लासेस को उसने कट कर दिया है। बाकी ओवरऑल मुझे ठीक है, एज डिटेक्शन एंड ब्लर एक नाइस देखने को मिला है। यहीं पे नेक्स्ट पोर्ट्रेट की बात करते हैं तो वहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एज डिटेक्शन तो बिल्कुल ठीक है और ब्लर भी सही आया और बाकी डायनामिक रेंज भी आप देख सकते हैं सही से मैनेज किया है। बस शेडो एरिया जो है वो थोड़ा सा ब्लैक कर गया, लेकिन वो सेम सिचुएशन जहाँ मैं उसको पिक्चर को थोड़ा सा एडिट कर देता हूँ तो आपको एक डिसेंट सी फोटो देखने को मिल जाती है। तो ओवरऑल पोर्ट्रेट मोड में डेफिनेटली मुझे अच्छा रिजल्ट देखने को मिल रहा है। तो बाकी अगर मेन कैमरा इमेज सैंपल्स की बात करते हैं तो वो भी आप देख सकते हैं, ये वन एक्स पे है, ये वाली पिक्चर मैंने टू एक्स पे क्लिक की थी इसके दूसरे लेंस से। तो सेम सिचुएशन में यहाँ पे आप डायनामिक रेंज वगैरह चेक करने के लिए, शेडो एरिया चेक करने के लिए मैंने पिक्चर क्लिक की one X, two X and ten X तक आप मैक्सिमम जा सकते हैं। इसी तरह मैंने दो चार फोटो और ले ली थी ताकि आपका अंदाज़ा हो जाए। ओवरऑल एक डिसेंट पिक्चर्स देखने को मिलती हैं आपको, इसकी नाइस कलर एंड शेडोज़ वगैरह को अच्छे से मैनेज कर लेता है, कोई मसला देखने को नहीं मिलता।
तो फाइनली iPhone 8 plus के सारे कैमरा सैंपल आप लोगों ने देख लिया। अब मेरे कंक्लूजन की बात करते हैं तो 4K 60 FPS, 1080p 60 FPS main back camera से बहुत अच्छी देखने को मिलती है, मुझे कोई इशू देखने को नहीं मिला। वहीं पर फ्रंट की बात करते हैं तो फ्रंट पे ना मुझे Video Recording अच्छी देखने को मिली है एंड ना ही फोटोग्राफी। तो फ्रंट की तो बात करते हैं खत्म। और फ्रंट पे आपको पोर्ट्रेट मोड भी देखने को नहीं मिलता 8 प्लस के अंदर। अगर आपके बैक कैमरा के इमेज वगैरह की भी बात करते हैं तो मुझे ठीक देखने को मिली है, डायनामिक रेंज भी तकरीबन ठीक थी। और वहीं पर अगर आप इसके पोर्ट्रेट्स की बात करते हैं तो 52 mm लेंस होने की वजह से ब्लर तो हमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है, लेकिन हल्की हल्की कहीं से ना जहाँ पे ग्लासेस वगैरह लगाए हो तो एज डिटेक्शन का थोड़ा सा मसला आता है। तो उसके अलावा बाकी सारा कुछ तकरीबन ठीक था, मुझे कोई ज़्यादा इशू देखने को नहीं मिला। मतलब कि अगर आपका बैक कैमरा का यूजेज है ना और वीडियोग्राफी का यूजेज है तो इस प्राइस में कोई भी ऐसा फ़ोन नहीं है जो आपको 8 प्लस जैसी वीडियोग्राफी प्रोवाइड कर सके। वहीं पे इमेज की बात करते हैं तो आपको एडिट ज़रूर करनी पड़ेगी, कोई ज़्यादा जैसे कि बाकी फ़ोन्स आते हैं ना चाइनीज़ फ़ोन जैसे कि वन प्लस हो गया, रियलमी हो गया, इस तरह के फ़ोन आपको थोड़ी सी हाई सेचुरेटेड इमेज तो देते हैं लेकिन वो उतना अच्छी देखने को नहीं मिलती, मतलब कि उसमें डिटेल्स की थोड़ी बहुत ही कहीं ना कहीं कमी आ जाती है। इसमें हमें अगर आप एडिट कर लेते हैं इमेज तो आपका मसला हल हो जाएगा, बैक कैमरा से आपको अच्छी इमेज देखने को मिलती है और पोर्ट्रेट भी आपको तकरीबन ठीक देखने को मिलते हैं। तो डेफिनेटली 2023 में जिस प्राइस में हमें देखने को मिल रहा है इस प्राइस के लिहाज से आप इसको ज़रूर कंसीडर कर सकते हैं, खासतौर बैक कैमरा के यूजेस के लिए। अगर तो आपका फ्रंट कैमरा का यूजेस है तो किसी लिहाज से मैं इसको रेकमेंड नहीं कर सकता। तो आने वाले टाइम में बहुत से आईफोन्स की, एप्पल के प्रोडक्ट्स की बहुत कुछ क्रेजी सोच रहा हूँ मैं इस चैनल के ऊपर करने के लिए, तो काम चल रहा है उन चीज़ों के लिए, तो बहुत कुछ आने वाला है उस चीज़ के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं। और किसी भी किस्म का कोई क्वेश्चन हो या मुझसे कोई चीज़ रह गई हो, कोई भी ओपिनियन आप मुझे कमेंट में ज़रूर बता सकते हैं। अब अपने भाई को दीजिए इजाज़त, मिलते हैं किसी नेक्स्ट बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।